हाई एक्रिवाइन कैसे आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे होगी मैं भी एच्छी हों देखिए जट पट कैसे दूद में रबडीद में तयार करती हूं यह देखिए एक लास दूद है यह इसमें डाला मैंने कड़ा ही में यह देखिए को एकर आपके घंद में अब हम क्या करेंगे कि दोटा नहीं तो पटापट देखिए दूद डाल दिया लोगी सखकर डालों इसमें हां है ठीक है करेंगे कि दो चम्माच इसमें मिल्क पॉडर डालेंगे देखें मिल्क पॉडर ज्यादा नहीं डालना है बस दो चम्मच जिससे की गाढ़ा हो सकें दूद जट पट वाली रबरी तयार करके बताती हूं आपको अब कि मिल्क पॉडर किता अच्छा कलर आ रहा है और यह देखिए यह ब्रेड है ना ब्रेड को मैंने ग्लाइडर में इसको जो पीच लिया था हलका सा यह देखिए महीन कलिया इसको मैंने यह देखिए यह अब इसमें इतना डालेगे विस्ते की बस जादा बहुत ज्यादा गाढ़ा भी नहों दूद जट पर देखिए रबड़ी रबड़ी भी इसके लंग जो ना इसके देदे करके इसके निकल जाएंगे देखिए यह फ्रेड है ना इसको देखिए इसमें डाल देंगे दूद में यह देखिए जट पर रबड़ी तयार बहुत है बहुत है अचनी बहुत ही टेस्टी बहुत ही स्वाधिश्च लगती ही यह देखिए बस पका लेंगे इसको हरका साथ ज्यादा हो तो आप भटा भी सकते हैं कि यह देखिए रबड़ी तयार होई फट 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 इसके रबड़ी बनके तयार इसकर भी ज्यादा नहीं डालना क्यों ज्यादा नहीं हो जाए फिर अब यह गारी होगी कि यह देखिए रबड़ी बनके तयार दस में देखिए रबड़ी दूस्ट मिल्क पॉड़र में तयार होगा यह देखिए अब यह देखिए इसको क्या करेंगे ना यह देखिए इसमें हरका हरका से लगा देंगे यह देखिए इस बाइब दूस्ट बना करके चासनी बनाके शाही टोस्ट भी लेकि मैंने बश्यर किया था आपके साथ बनाया था इस बार देखिए दूसरे तरह से बनाते हैं यह देखिए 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 पर स्लाइज काट करें बड़ी इसको बीस मैंने चार भाग करके करें देखिए लगा दियों कितनी अच्छी लग रही है वाव आई आप लोपी करमा गरम खाई रबड़ी फटापड बनके तयार चले मिलते हैं नेक्स ब्रॉप में उपके बाब आटे क्यार